सभी समूह की दीदियों को हमारे तरफ़ से नमस्कार। आज मैं बताने जा रही हूँ समूह में कितना पैसा कहाँ से आता है। समूह में दीदी लोग आरएफ आता है पंद्रह हज़ार। कुछ दीदियों ने कमेंट किया है हमें कि दीदी हमारे समूह में तो बारह हज़ार आया है, कोई दीदियाँ कह रही हैं तेरह हज़ार आया है। हमारे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि दीदियाँ ऐसा क्यों कह रही हैं, कोई बारह, कोई तेरह, कोई ग्यारह, जैसे लग रहा मनमाना बोली चल रहा है, किसी में कुछ आ रहा है, किसी में कुछ आ रहा है, लेकिन ये सही नहीं है। समूह में पंद्रह हज़ार सरकार हमारे योगदान के लिए, समूह को आगे चलाने के लिए रिवॉल्विंग फंड दे रही है, तो हर जगह एक ही नियम चलेगा, अलग अलग नियम नहीं चलेगा। समूह में पंद्रह हज़ार आर एफ़ आता है, जिसे रिवॉल्विंग फंड कहते हैं। चक्र जो इसे आप लेन देन छोटे छोटे कामों के लिए लेन देन कर सकती हैं। पच्चीस सौ स्टार्टअप फंड आता है। पर स्टार्टअप फंड उनको मिलता है जिनको पहली बार पुस्तक नहीं मिलती है। अगर आपके यहाँ समूह बनाया गया हो और आप लोग को ब्लॉक द्वारा पुस्तक दी गई हो तो आपको पंद्रह सौ आएगा। अगर आपको पुस्तक नहीं मिला है तो आपको पहली बार स्टार्टअप फंड पच्चीस सौ रुपये आएँगे। अगर कि पुस्तक मिली है तो पंद्रह सौ आएँगे और नहीं मिला है तो पच्चीस सौ आएगा। ये हमारे सरकार की तरफ़ से अनुदान में आता है, समूह को आगे ले जाने के लिए और समूह को अच्छी तरह चलाने के लिए। और दूसरी बात आपको बता दें, ग्राम संगठन में आने वाला पैसा पचहत्तर हज़ार स्टार्टअप फंड, पचहत्तर हज़ार स्टार्टअप फंड आता है और पंद्रह सौ प्रति सदस्य वी आर एफ़ आता है। फिर से एक बार आपको बता दूं, पंद्रह सौ प्रति सदस्य, हर एक सदस्य आपके ग्राम संगठन में जितनी भी सदस्य हों उनको बता रहे हैं, एक एक सदस्य के लिए पंद्रह सौ प्रति सदस्य वी आर एफ जोखिम निवारण निधि, जोखिम निवारण निधि आती है। स्वस्थ कुपोषण दुर्घटना, ये किस किस समय दे सकती हैं? स्वास्थ्य कुपोषण दुर्घटना के समय इसे दिया जा सकता है। पंद्रह सौ हमारे ग्राम संगठन में निन्यानवे सदस्य हैं, इसके लिए पंद्रह सौ गुणे निन्यानवे एक सौ सैंतालीस हज़ार डिमांड में हम लोग लिख के भेजे थे। तो पहले तो साठ परसेंट आता है, पहले साठ परसेंट आता है तो हमारे यहाँ अट्ठासी हज़ार दो सौ रुपये आए और अट्ठावन हज़ार बाद में आएँगे।
हर ग्राम संगठन में दो लाख लाइवलीहुड फाउंडेशन भी आता है। ये आजीविका बढ़ाने के लिए आता है, एक परसेंट के दर से। ग्राम संगठन से समूह में जाता है और समूह से सदस्यों को बढ़ता है, जो अपना खुद का व्यवसाय आजीविका कर सकती हैं। सदस्य को एक परसेंट से काम करने के लिए दिया जाता है। ग्राम संगठन से समूह में सदस्य को एक परसेंट से काम के लिए दिया जाता है। पच्चीस पैसे समूह में रहता है। एक रुपये से पच्चीस पैसा समूह में रहता है और पचहत्तर पैसा ग्राम संगठन को देना होता है। एक रुपया में दीदी लोग ध्यान से सुन लीजिए, एक रुपया में पच्चीस पैसा समूह में रहता है और पचहत्तर पैसे ग्राम संगठन को देना रहता है। ये पैसा कौन सा पैसा? ये लाइवलीहुड फाउंडेशन का पैसा है, न कि ये सी I F है और आर एफ़ है। इसी तरह संकुल संगठन में, संकुल संगठन में, क्लस्टर संगठन में तीन लाख पचास हज़ार स्टार्टअप फंड आते हैं। फिर देखिए, तीन लाख पचास हज़ार स्टार्टअप फंड क्लस्टर में आते हैं। सी I F एक लाख दस हज़ार, आजीविका एक परसेंट दस से रोज़गार के लिए आता है। लाइवलीहुड फाउंडेशन अर्थ, इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ है धनराशि जो व्यक्ति किसी स्थापित कार्य के लिए हो। ये ना कि आप पैसा ले लीजिए और कोई भी कार्य कर लें, इसके लिए नहीं आता है। ये आजीविका बढ़ावा होता है। आप दुकान कर सकती हैं, कोई व्यवसाय चला सकती हैं, कुछ भी कर सकती हैं। अगर दीदी आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो सभी दीदियों को शेयर करें। आप समूह की सभी महिलाओं को ये मेरा वीडियो ज़रूर भेजें, क्योंकि सारी समूह की महिलाओं को ये मालूम होना चाहिए कि समूह में कितना आता है और क्यों आता है, किस लिए आता है और ग्राम संगठन में आता है, पैसा कितना आता है। ये हम, हमें लगता है कि हर सदस्य को मालूम होना चाहिए कि ग्राम संगठन, क्योंकि ग्राम संगठन में मेन अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष और इसी सदस्य ही जाती हैं और कुछ महिलाएँ कहते हैं, हमें तो पता ही नहीं है कि ग्राम संगठन में क्या आता है और क्या चला जाता है। तो उनके लिए खासकर ये वीडियो है। आप लोग को भी मालूम होना चाहिए कि समूह में क्या आता है, ग्राम संगठन में क्या आता है और क्लस्टर संगठन में क्या आता है। आप लोग भी बैठक में जाने का कष्ट करें, क्योंकि आप लोग जाएँगे नहीं तो आप लोग को कुछ मालूम ही नहीं पड़ेगा कि क्या आ रहा है, क्या जा रहा है और कौन क्या करता है, क्या नहीं करता है। ग्राम संगठन में पैसा निकासी करते वक्त अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष का सिग्नेचर होना ज़रूरी है और लेखपाल का प्रस्ताव लिखना। ये नहीं कि लिखता कोई है, साइन करता कोई है, निकालता कोई है, ये नहीं होना चाहिए। तीनों लोग का हस्ताक्षर ज़रूरी है और समय से, सामने से। ये नहीं कि आ, मीटिंग हो गया, सभी लोग चली गई, हस्ताक्षर कब हुआ, कैसे हुआ, किसी को कुछ पता नहीं और पैसा निकल गया। इसलिए मीटिंग में आप लोग जाइए और देखिए क्या हो रहा है ग्राम संगठन में, क्या नहीं हो रहा है। ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो सभी समूह की महिलाओं को शेयर करें और जागरूक करें। नमस्कार।